दोस्तों बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है, EPFO अप्रों मेम्बर्स हो लए का है, दोस्तों इस तरह की अपडेट हम आपको देते हैं सबसे पहले, तो दोस्तो अगर इह वीडियो आपको पसंद आये तो इस वीडियो को लैक किजिए एभ हो शेयर कीजिए के friends के साथ और इसी तरह की बेहतरी इन वीडियो सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो के डिक नीचे एक लालंग का सब्सक्राइब का बटन देख रहा होगा आप उसको दवाइए और दवाने के बाद एक बेल का आइक आएगा करने वालों के लिए पैसा माहीने रखताया है यही वजाया है कि आप भविष्जी या यू कहें कि रिटायरमेंट की प्लानिंग को खत्म कर देते हैं इसके अलावा पेंशन योजना की निरन तर्था को भी खत्म कर देते हैं अकसर लोग कमपनी बदलते ही तोरंट पैसा विड्रॉल कर लेते हैं लेकिन पी-फ को तोरंट निकालना समझदारी नहीं एमरजनसी में ही इस फंड को निकालना सही है क्योंकि नौकरी छोड़ने के बाद भी इस पर पी-फ का ब्याज मिलता है इसके अलावा दूसरा विकल्प होता है कि नई कमपनी में ही पुरानी कमपनी का पी-फ ट्रांसफर करा लिया जाए इससे फंड की निरंतरता भी नहीं तूरती है और ब्याज भी पूरी रकम पर मिलता है नौकरी छोड़ने के बाद अगर आप पी-फ की रियाशी को नई कमपनी में ट्रांसफर कराते हैं तो आपकी सर्वेस हिस्ट्री को निरंतर माना जाता है ऐसे में आपकी खाते पर मिलने वाली पेंशन यूजना को बंद नहीं किया जाता रेटायर्मेंट के वक्त प्रॉबिडेंट फंड डेपार्टमेंट यही देखता है कि आपके कुल सिवा कितने साल की रही और आपके एकाउन में कितना फंड है इसके आदात पर ही गड़ना करके मासिक पेंशन यूजना का फाइदा मिलता है इसके अलावा सर्विस हिस्ट्री नहीं तूटने पर आपको कई तना की सुविदाओं का लाब मिलता है 58-60 साल की अमर में रेटायर्मेंट का दौश शुरू हो जाता है पेंशन यूजना भी यहीं से शुरू होती है लेकिन अगर आप रेटायर्मेंट के बाद भी तीन साल तक पैसा नहीं निकालते तो ब्याज मिलता रहेगा तीन साल के बाद ही इसे निश्क्रिय खाते की कैटेगरी में डाला जाता है हाला की ब्याज उसके बाद भी मिलता है पी एफ की राजशी को ज़्यादा समय तक अपने खाते में रखने का फाइदा मिलता ही है साथ में टेक्स फ्री होने का फाइदा भी मिलता है इसलिए जरूरी है आप अपने पी एफ कॉंटिबिशन जादा रखें और दोस्तों अब आप लोग कमेंट करके अपनी राख बताईए आपको क्या लगता है क्या वाकई में पी एफ का पैसा नौकरी जाने के बाद भी रखे रहना चाहिए या फिन निकाल लेना चाहिए आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में आके बताएगा जरूर और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें अपनी फ्रेंड्स के साथ ताकि सबी को इन अपडेट्स के बारे में पता चल सके और शेतना की लेटेस्टर बेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं वीडियो के ठीक नीचे एक लालंग का सबस्क्राइब का बटन दिख रहा होगा आप उसको दबाईए और दवाने के बाद एक बैल का आइकॉन आएगा आप उसको भी दबाईए तक इस तरह का हर ने वीडियो आप तक असनी से पहुंच सके पर अपमा खेल लगएगा फर मुलकात होगी थैंक यू